हेलो एंड नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर योगेंद्र और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel doctor Yogendra Bola and health tips. दोस्तों, आज हम आपके सामने एक यूनिक कॉम्बिनेशन जो अभी-अभी मार्केट में लॉन्च हुई है, इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देंगे। इस यूनिक कॉम्बिनेशन का नाम है, इस टैबलेट का नाम है tablet Nucoxia PG. Nucoxia PG के अंदर दोस्तों दो ड्रग कॉम्बिनेशंस है, दो दवाइयों का कॉम्बिनेशन है। एक है न्यूकॉक्सिया जो है ETORICOXIB, ETORICOXIB 60 mg और दूसरा जो ड्रग है वो है PREGABALIN, PREGABALIN 75 mg, prolonged release है ये, यानी कि धीरे धीरे बॉडी में रिलीज होती है। तो इस यूनिक कॉम्बिनेशन का नाम है NUCOXIA PG. तो दोस्तों देखते हैं आगे इस वीडियो में NUCOXIA PG के बारे में सारे इन्फॉर्मेशन। दोस्तों ये टैबलेट NUCOXIA PG ये एक प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है, यानी कि आपको सिर्फ डॉक्टर्स के प्रिस्क्रिप्शन पर ही लेनी चाहिए, क्योंकि इसके काफ़ी सीरियस SIDE EFFECTS भी हो सकते हैं जो हम आपको आगे वीडियो में बताएंगे। दूसरी जो इसके इंडिकेशंस है, किन किन बीमारियों में ये उपयोग होता है, जैसे कि दोस्तों NUCOXIA PG के अंदर ETORICOXIB एक जो पेन किलर है, इसको हम कॉक्स टू इनहिबिटर बोलते हैं, यानी कि बॉडी के अंदर, शरीर के अंदर कुछ ऐसे एंजाइम्स, केमिकल्स को दबाकर उनको सप्रेस कर करके ये हमारे शरीर के जो भी जॉइंट्स में पेन है उसको कम करते हैं। इसलिए न्यूकॉक्सिया का इस्तेमाल रूमेटॉइड आर्थराइटिस यानी कि गठिया, गठिया होता है उस बीमारी में उपयोग होता है, ऑस्टियोआर्थराइटिस और एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस यानी कि जो सीवियर कमर में जो दर्द होता है रीढ़ की हड्डियों में, उसमें उपयोग में होता है। दूसरा जो इसका उपयोग है, क्योंकि इसके अंदर पीजी भी है यानी कि PREGABALIN भी है, और PREGABALIN ये नर्व्स को, जो डैमेज नर्व्स हैं हमारे बॉडी के अंदर, जो नर्व्स के अंदर सूजन आ जाती है उनको ठीक करता है, उनको काम करता है। जो पेन के सिग्नल्स हैं जो हमारे बॉडी से ब्रेन तक जाते हैं उनको ब्लॉक करता है, तो पेन कम करता है। कौन सा पेन कम करता है? न्यूरोपैथिक पेन, जो नर्व्स का पेन है, जो नर्व्स के डैमेज की वजह से होता है, नर्व्स के हमारे जो नसों में दिक्कत की वजह से होता है, तो इसके जो इंडिकेशंस वो है न्यूरोपैथिक पेन के अंदर काम करता है। जैसे कि डायबिटिक न्यूरोपैथी यानी कि जो शुगर की बीमारी की वजह से जो नसों में डैमेज हो जाता है उसमें काम करता है। Diabetic neuropathy, alcoholic neuropathy, excess, excess of alcohol यानी कि शराब पीने की वजह से जो नसों में सूजन आ जाता है, दर्द होता है, उसमें काम करता है। दूसरा है विटामिन बी डिफिशियंसी की वजह से जो न्यूरोपैथी होती है, विटामिन बी की शरीर में कमी की वजह से जो न्यूरोपैथी होती है उसमें भी काम करता है NUCOXIA PG मेडिसिन। दूसरा इसका इंडिकेशन है फाइब्रोमाइल्जिया। फाइब्रोमाइल्जिया दोस्तों एक ऐसी बीमारी है जिसके अंदर हमको खासकर ये औरतों में देखने मिलती है, वुमन में देखने मिलती है। इसके अंदर शरीर के अंदर जो भी फटीग रहती है, उनको थकान रहती है, मूड प्रॉब्लम्स रहते हैं, मेंटल प्रॉब्लम्स होते हैं, मेंटल चेंजेस हो जाते हैं, मूड डिसऑर्डर हो जाता है, मूड कभी सही रहता है कभी ख़राब हो जाता है, स्लीप डिसऑर्डर हो जाती है, उनकी नींद सही नहीं रहती है, जगह जगह पूरे शरीर में कहाँ भी दर्द, सब जगह दर्द हो सकता है, जॉइंट्स में, मसल में, जोड़ों में, सब जगह दर्द होता है। एक फाइब्रोमायल्जिया नाम की बीमारी है, उसके अंदर जो औरतों में ज़्यादा होती है, उसमें भी ये मेडिसिन का उपयोग होता है NUCOXIA PG का। तो न्यूरोपैथिक पेन हो गया, फाइब्रोमायल्जिया हो गया, और जो तीसरा इंडिकेशन है वो है कि शिंगल्स, उसको हम बोलते हैं कि चिकन सॉरी ये हर्पेस जोस्टर, हर्पेस जोस्टर में भी इसका उपयोग होता है। और जो स्पाइनल कॉर्ड इंजरी वगैरह होती है, स्पाइनल कॉर्ड की वजह से जो नसों को जो कंप्रेशन हो जाता है, नर्व्स का, नर्व्स को जो सूजन आ जाती है, नर्व्स पे जो दबाव आ जाता है, उसके अंदर भी NUCOXIA PG इस मेडिसिन का काफ़ी अच्छा उपयोग देखने मिलता है। दोस्तों, इस मेडिसिन का क्या डोज होना चाहिए और कितने ड्यूरेशन तक लेना है, डोज एंड ड्यूरेशन डॉक्टर्स आपकी तकलीफ़ को देखकर आपको बताएंगे, ये उनके हाथों में है, ये उनका ही पावर है। लगभग ये जो मेडिसिन है ये लगभग रात के समय दी जाती है, क्योंकि इसके सीडेशन होता है रात के समय, शाम के समय, खासकर सात आठ बजे के बीच में हम एडवाइस करते हैं नॉर्मली इस मेडिसिन को लेने के लिए, क्योंकि सात बजे ले लेते हैं तो सुबह तक इसका जो सीडेशन वगैरह सब, हम सुबह उठते हैं छः बजे, पाँच छः बजे तक, तो इसका सीडेशन, इसका जो डिजीनेस है, स्लीपीनेस है, वो निकल जाता है। तो नॉर्मल ये शाम के समय एडवाइस करते हैं सात बजे के आसपास विद फूड, खूब पानी के साथ लेना है, और जो इसका डोज है वो डॉक्टर्स आपको एडवाइस करेंगे। तो normally at evening time seven P M के आसपास का ये डोज लेना होता है आपको। दोस्तों, जैसे हर मेडिसिन के SIDE EFFECTS होते हैं, NUCOXIA PG इस मेडिसिन के भी SIDE EFFECTS हैं। खासकर PREGABALIN, ये जो दवाई है, इसके SIDE इफ़ेक्ट देखने मिलते हैं। जैसे कि प्रमुखता से जो देखने मिलते हैं वो है डिजीनेस, यानी चक्कर सा आना, डिजी फील करना, स्लीपीनेस यानी एक्सेसिव नींद आना, ज़्यादा नींद आना। तीसरा है ब्लरी विजन, धुंधला सा दिखना, आंखों के अंदर साफ नहीं दिखना। चौथा है वेट गेन, वजन बढ़ जाना। पांचवा है कॉन्स्टिपेशन, कब्जी हो जाना। ड्राई माउथ, सिक्स्थ है ड्राई माउथ। ये पांच छः आम कॉमन SIDE EFFECTS हैं जो इस मेडिसिन से देखने मिलते हैं। परंतु जैसे जैसे समय के साथ हम टैबलेट ले लेते हैं, इसका डोज एडजस्ट करते हैं, तो ये बॉडी को नॉर्मली सेट हो जाती है। तो आमतौर पर ये छः SIDE EFFECTS देखने मिलते हैं। इसलिए भी दोस्तों ये मेडिसिन लेते वक्त हमेशा डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। अगर आपको कोई पहले से बीमारी है, जैसे कि आपको कोई लीवर डिजीज़ है, किडनी डिजीज़ है या हार्ट डिजीज़ है, हार्ट की बीमारी है, हार्ट फेलियर है, किडनी संबंधी और लीवर संबंधी कोई बीमारी है, तो आपको डॉक्टर को ज़रूर बताना है। ये बातों का ध्यान रखेंगे आप।
दोस्तों, क्या ये मेडिसिन हैबिट फॉर्मिंग है? क्या इसकी आपको आदत पड़ सकती है? जी दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है इस मेडिसिन के बारे में कि ये हैबिट फॉर्मिंग हो सकती है, खासकर PREGABALIN. इसलिए हमेशा ये दवाई आपको डॉक्टर्स के प्रिस्क्रिप्शन पर लेनी चाहिए और जिस तरह से डॉक्टर्स इसको बंद करेंगे, कम करेंगे, डॉक्टर्स के राय पर ही सब आपको कदम उठाने हैं। बिल्कुल भी अचानक से ये मेडिसिन को आपको बंद नहीं करना है। डोंट स्टॉप इट सडनली, क्योंकि अचानक से बंद करने पे आपकी जो भी बीमारी की गंभीरता है वो ज़्यादा हो सकती है, आप ज़्यादा परेशान हो सकते हैं, ज़्यादा बीमारी के लक्षण दिख सकते हैं। इसलिए अचानक से इस दवाई को कभी भी बंद नहीं करना है, हमेशा डॉक्टर्स के सलाह पर ही बंद करना है। इन बातों का ध्यान रखेंगे आप। दोस्तों, ये जो मेडिसिन है ये 18 साल से नीचे बच्चों में, टीनेजर्स में उपयोग में नहीं आई जाती है आमतौर पर। हमेशा मोस्टली 16 टू 18 इयर्स के बाद ही, पश्चात ही ये दवाई दी जाती है। 16 से 18 साल के छोटे बच्चों को नहीं दी जाती, इस बात का ध्यान रखेंगे। ओनली आफ्टर 18 इयर्स ये उपयोग में लेते हैं इस मेडिसिन को। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है, अगर आपको कोई भी किडनी संबंधी बीमारी है, किडनी डिजीज़ है, लिवर डिजीज़ है, हार्ट संबंधी कोई डिजीज़ है, हार्ट कोई आपके हार्ट में ब्लॉकेज रह चुका है, आपके कोई हार्ट अटैक आ चुका है, आपके हार्ट कमज़ोर है, दिल कमज़ोर है, हार्ट फेलियर है, तो इस बात का डॉक्टर्स को आप ज़रूर बताएंगे, क्योंकि उस समय या तो इस दवाई का उपयोग सोच समझ के डॉक्टर्स करेंगे या उसका डोज कम करेंगे। इन बातों का ध्यान रखेंगे। दोस्तों, ड्राइविंग करते समय इस मेडिसिन का उपयोग नहीं करना है, क्योंकि जैसे कि हमने आपको बताया कि ये, ये डिजीनेस ला सकता है, आपको चक्कर आ सकती है, नींद आ सकती है, इसलिए ड्राइविंग करते समय बहुत ही सावधान रहना ज़रूरी है। अगर आप ड्राइव कर रहे हैं तो इस मेडिसिन का उपयोग मत कीजिएगा। दूसरा, अल्कोहल के साथ भी नहीं लेना है, क्योंकि वही है, अल्कोहल के साथ लेंगे तो जैसे अल्कोहल की वजह से भी आपको सीडेशन हो सकता है, अल्कोहल का असर बहुत ज़्यादा हो जाएगा, इस वजह से अल्कोहल के साथ भी इसका उपयोग नहीं करना है, ड्राइविंग करते समय नहीं करना है, हैवी मशीनरी उपयोग करते समय भी नहीं करना है, खासकर जो बड़ी मशीनरी पर वर्कर्स काम करते हैं उनको भी इस ध्यान रखना है इस बात का। अगर आप प्रेग्नेंट है या ब्रेस्ट फीडिंग कर रहे हैं तो डॉक्टर्स को इन्फॉर्म कीजिए, हो सकता है ये दवाई आपको ना दी जाए, क्योंकि प्रेग्नेंट होने पर ये बच्चे को, जो पेट में जो पल रहा बच्चा है, फीटस को नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए प्रेगनेंसी में, ब्रेस्ट फीडिंग में इसको हम लगभग नॉर्मली अवॉइड करते हैं। अब दोस्तों, इसके ड्रग इंटरेक्शंस के बारे में बता देते हैं कि कुछ दवाइयों के साथ भी इसका इंटरेक्शंस देखने मिलता है, जैसे कि ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ, कैप्टोप्रिल, इनालाप्रिल, लिंसोप्रिल, जो एस इनहिबिटर्स है, इनके साथ भी इस मेडिसिन का इंटरेक्शन देखने मिलता है। तो अगर आप ऐसे कोई दवाई ले रहे हैं तो आपको डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है। कुछ ब्लड, जो ब्लड शुगर की मेडिसिन है, डायबिटीज़ में काम होने वाली दवाइयाँ, जैसे कि रोजीग्लिटाजोन, पायोग्लिटाजोन, इसके साथ भी इस मेडिसिन का इंटरेक्शन है, आपस में इनकी केमिस्ट्री में बदलाव होते हैं, चेंजेस होते हैं, वो बताइएगा। अगर आप कोई डाइजापाम जैसे कि ट्रैंकुला ट्रैंकुलाइजर्स ले रहे हैं, बेंजोडाइजेपिन्स ले रहे हैं जो नींद आने वाली दवाइयाँ हैं, लोराजेपाम, क्लोनाजेपाम, एटीवान एक एम जी, ये सब अगर ले रहे हैं तो भी आपको आपके डॉक्टर्स को बताना ज़रूरी है, क्योंकि उनको ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट देखने मिलते हैं, ज़्यादा नींद आएगी, ज़्यादा चक्कर आएगी, बेहोशी सी भी हो सकती है। इन बातों का ध्यान रखेंगे। हार्ट फेलियर संबंधी कोई दवाई ले रहे हैं तो भी डॉक्टर्स को इन्फॉर्म करना है, क्योंकि इन दवाइयों के साथ में NUCOXIA PG इन मेडिसिन का इंटरेक्शन देखना गया है। तो दोस्तों, हमने जो भी आपको इन्फॉर्मेशन दी है ये आपको आपके ज्ञान बढ़ाने के लिए दी है, आपको उपयोग में आए इसलिए दी है। इस इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे आपको आपका सेल्फ ट्रीटमेंट बिल्कुल भी नहीं शुरू करना, ये डिस्क्लेमर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप बात को ध्यान रखेंगे। जो भी आप दवाई लेंगे आपके डॉक्टर्स के सलाह पर ही लेनी है, हम आपको सिर्फ इन्फॉर्म करते हैं, सजग बनाते हैं। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसको दोस्तों इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि हम आपको ऐसे वीडियोस और ला के दे सकें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कृपया सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे वीडियोस और पहुंचा सकें। Thanks for your love and cooperation. मैं डॉक्टर योगेंद्र अब मिलता हूं आपको एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।